दोस्तों मिर्च की खेती एक ऐसा खेती होता है जो कि उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अलग अलग प्रकार की कीटों का प्रकोप होता है, जैसे कि माइट का प्रकोप होता है, थ्रिप्स का प्रकोप होता है, व्हाइट फ्लाई का प्रकोप होता है, या फिर एफिड, जैसिड्स, ऐसे बहुत सारे मतलब चूसो कीट का प्रकोप होता है। और फल को खाने वाला कीट या फिर पत्ता को खाने वाला कीट, ऐसे बहुत सारे मतलब च्यूइंग पेस्ट का भी प्रकोप होता है। तो इसके लिए क्या होता है कि दवा तो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अलग अलग दवा को इस्तेमाल करते हैं, उसमें क्या होता है खर्चा भी ज़्यादा हो जाता है और सही तरीके से कीट भी कंट्रोल नहीं होता है। तो हमने सोचा क्यों ना हम ऐसा कीटनाशक के बारे में बात करें ताकि एक ही कीटनाशक सभी प्रकार की कीट को कंट्रोल करे। इसलिए दोस्तों आज हम इस वीडियो में एक नहीं बल्कि पांच इंसेक्टिसाइड लेकर आए हैं जो कि मिर्च के लिए बहुत ही स्पेशल इंसेक्टिसाइड होता है। तो ये कौन सा पांच कीटनाशक है, कैसे काम करता है, क्या कंपोजिशन दिया गया है, या फिर कब कैसे इस्तेमाल करना पड़ता है, कितना प्राइस होता है, सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं अभी हम एक मिर्च के प्लॉट के अंदर हूँ और जैसा कि अभी जून का महीना भी चल रहा है तो अभी तो गर्मी है ही, साथ ही साथ बरसात भी आने वाला है। तो इस समय क्या होता है कि मिर्च के फसल के अंदर अलग अलग प्रकार की कीट का प्रकोप देखने के लिए मिलता है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं थ्रिप्स का प्रकोप हुआ है जिस वजह से पत्ता मुड़ रहा है, माइट का प्रकोप हुआ है उस वजह से भी पत्ता मुड़ रहा है, या फिर क्या होता है कि फल के अंदर जैसे कि छेद कर रहा है फल छेदक कीट की वजह से, फ्रूट बोरर की वजह से, ऐसे बहुत सारे कीट का प्रकोप समस्या देखने के लिए मिल रहा है। इसलिए दवा तो इस्तेमाल करते हैं लेकिन अलग अलग दवा को इस्तेमाल करते हैं जिससे किसानों का खर्चा भी बहुत ही ज़्यादा होता है और काम भी सही तरीके से नहीं होता है। तो इसलिए हमने पांच जो आप लोगों को कीटनाशक बताने जा रहे हैं, यानी कि इंसेक्टिसाइड बताने जा रहे हैं, तो वो कौन सा पांच कीटनाशक है एक एक करके आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले पांच नंबर कीटनाशक बताएंगे, उसके बाद चार नंबर, उसके बाद तीन नंबर, उसके बाद दो नंबर, एक नंबर, ऐसे करके आप लोगों को बताएंगे। तो चलिए, तो पहले पांच नंबर पे जो हम कीटनाशक रखें वो होता है धानुका कंपनी का बहुत ही अच्छा कीटनाशक जो कि डिसाइड नाम पे आप लोगों को मार्केट में मिल जाएगा। डिसाइड के अंदर क्या होता है, इथोफेन प्रोक्स मिलता है और डाइफेनथ्यूरोन मिलता है, जो कि कमाल का रिजल्ट मिलता है। मिर्च के लिए ये स्पेशल इंसेक्टिसाइड माना जाता है। इसके अंदर इथोफेन प्रोक्स मिलने के कारण माइट के ऊपर काम करता है, डाइफेनथ्यूरोन मिलने के कारण व्हाइट फ्लाई के ऊपर काम करता है, थ्रिप्स के ऊपर काम करता है। लेकिन क्या होता है कि फलछेदक कीट के ऊपर उतना शानदार तरीके से काम नहीं करता है। कंपनी तो बोल रहा है कि भाई फलछेदक कीट के ऊपर भी काम करता है, लेकिन फलछेदक कीट के ऊपर मुझे तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं देखने को मिलता है। तो डिसाइड इंसेक्टिसाइड का डोज की अगर बात की जाए तो एक एकड़ के लिए आप लोगों को पाँच सौ ग्राम डिसाइड इंसेक्टिसाइड को डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में मिला करके छिड़काव करना है, जिससे कि आप लोगों को क्या होता है कि आठ से दस दिन तक ये चूसो कीट से बचा देता है। तो इस तरीके से डिसाइड इंसेक्टिसाइड मतलब फसल के ऊपर मिर्च के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। और डिसाइड इंसेक्टिसाइड की प्राइस की अगर बात की जाए तो मार्केट में आप लोगों को पाँच सौ ग्राम का पैकेट लगभग चौदह सौ रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। थोड़ा बहुत बीस पचास रुपया अलग अलग मार्केट के हिसाब से अलग अलग रेट हो सकता है, उसमें आप लोगों को ज़्यादा ध्यान देना नहीं है। तो चलिए ये तो हो गया पाँच नंबर कीटनाशक। अब जो हम चार नंबर कीटनाशक के बारे में बात करेंगे वो होता है आडामा कंपनी का trasid.
जो कि बहुत ही एक कमाल का इंसेक्टिसाइड है। मिर्च के लिए ये भी स्पेशल इंसेक्टिसाइड है। जो भी हम पांच इंसेक्टिसाइड आप लोगों को बताने जा रहे हैं सभी जो है मिर्च के लिए स्पेशली बना गया है। तो चलिए trasid insecticide के अंदर क्या कॉम्पोजिशन मिलता है। डाइफेनथ्यूरन तो है, लेकिन साथ ही साथ इसके अंदर कमाल का स्पाइनोट्राम जो केमिकल होता है वो भी दिया गया है, जिस वजह से एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार होता है। और इसलिए दोस्तों मिर्च के फसल में थ्रिप्स के ऊपर कमाल का रिजल्ट मिलता है, क्योंकि भाई स्पाइनोट्राम तो आप लोगों को पता है थ्रिपिसाइड होता है, तो थ्रिप्स के ऊपर तो कमाल का रिजल्ट मिलेगा। साथ ही साथ माइट के ऊपर ये अच्छा काम नहीं करता है, क्योंकि माइट के लिए काम करने वाला जो केमिकल होता है वो इसके अंदर दिया गया नहीं है। साथ ही साथ दोस्तों व्हाइट फ्लाई के ऊपर बात की जाए तो व्हाइट फ्लाई के ऊपर काम करता है, क्योंकि इसके अंदर डाइफेनथ्यूरन दिया गया है। और उसके अलावा फलछेदक कीट हो चाहे पत्ता खाने वाला कीट हो, कमाल का रिजल्ट मिलता है। इसलिए आप लोगों को ये इंसेक्टिसाइड बहुत ही अच्छा हो सकता है मिर्च के लिए। तो इसका डोज आप लोगों को कितना रखना है, ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से। अगर पंद्रह से सोलह लीटर वाला पंप है तो पच्चीस एम एल के हिसाब से मिला करके छिड़काव करना है। प्राइस की बात की जाए तो मार्केट में ये लगभग सौ एम एल का जो डिब्बा मिलता है वो आप लोगों को साढ़े आठ सौ से नौ सौ रुपये के आसपास मिल जाएगा। रेट तो पहले ही बता चुके हैं कि थोड़ा बहुत अलग अलग हो सकता है, उसमें आप लोगों को ज़्यादा ध्यान देने नहीं है। तो ये हो गया चार नंबर कीटनाशक जो कि मिर्च के लिए कमाल का इंसेक्टिसाइड है। अब जो तीन नंबर इंसेक्टिसाइड रखें वो भी एक मिर्च के लिए स्पेशल इंसेक्टिसाइड है। तो वो जो है वो होता है वोलियम टार्गो। जी हाँ, voliam targo syngenta कंपनी का आता है, जो कि मिर्च के लिए रिकमेंड करते हैं कंपनी, क्योंकि इसके अंदर ऐसा केमिकल ही दिया गया है। तो क्या केमिकल दिया गया है इसके अंदर आप लोगों को दोस्तों क्लोरेंट्रानिलिप्रोल मिलता है और साथ ही साथ एबामेक्टिन मिलता है। जी हाँ, क्लोरेंट्रानिलिप्रोल मिलने के कारण थ्रिप्स के ऊपर या फिर फलछेदक कीट हो चाहे पत्ता खाने वाला कीट हो, कमाल का रिजल्ट मिलता है। और साथ ही साथ जो एबामेक्टिन मिलता है उसके कारण माइट के ऊपर ये कमाल का रिजल्ट मिलता है। इसलिए दोस्तों ये मिर्च के लिए बहुत ही अच्छा स्पेशलिस्ट इंसेक्टिसाइड होता है। लेकिन हाँ, व्हाइट फ्लाई के ऊपर उतना अच्छा काम नहीं करता है, लेकिन बाकी जो भी कीट है मिर्च के लिए कमाल का रिजल्ट मिलता है। इसका भी आप लोग डोज की अगर बात की जाए तो ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से मिला करके छिड़काव करना है। पंद्रह से सोलह लीटर वाला पंप में आप लोगों को सिर्फ पच्चीस एम एल मिला करके छिड़काव करना है। तो वोलियम टार्गो का प्राइस की अगर बात की जाए तो सौ एम एल का जो डिब्बा मिलता है वो आप लोगों को नौ सौ रुपये के आसपास देखने के लिए मिल जाएगा। तो मिर्च के लिए इसको भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, कमाल का रिजल्ट देखने के लिए मिलता है। तो ये तो हो गया तीन नंबर कीटनाशक। अब जो दो नंबर कीटनाशक के बारे में बात करेंगे, ये कीटनाशक दोस्तों रिसेंटली लॉन्च किया है और कमाल का इंसेक्टिसाइड है जो कि मिर्च के लिए इसको तैयार किया गया है। तो चलिए ये कौन सा कीटनाशक है, ये है गोदरेज कंपनी का रासिनबान कीटनाशक। जी हाँ, rasinban एक ऐसा कीटनाशक है जो कि यूनिक टाइप का केमिकल दिया गया है, फ्लुक्सोमेटामाइड, और साथ ही साथ पायरिडाबिन इसके अंदर केमिकल दिया गया है, जो कि मिर्च के लिए कमाल का इंसेक्टिसाइड होने वाला है, जो कि आप लोगों को thrips, mites, white fly, aphids, jassids या फिर जैसे कि पत्ता खाने वाला कीट या फिर फल को खाने वाला कीट, सभी प्रकार की कीट को एक बार में ये कंट्रोल कर देता है। तो इसका डोज कितना रखना है, इसका डोज आप लोगों को चार सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से रखना है। अगर आप लोगों का पंद्रह से सोलह लीटर वाला पंप है तो आप लोग उसमें चालीस एम एल के हिसाब से मिला करके छिड़काव करना है। लेकिन इसका प्राइस थोड़ा सा महंगा है। प्राइस ये लगभग आप लोगों को चार सौ एम एल का जो डिब्बा मिलता है वो तीन हजार रुपये के आसपास मिल जाता है। हाँ, प्राइस इसका रेट थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन कमाल का रिजल्ट मिलने वाला है, तो इसको भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों दो नंबर कीटनाशक जो कि गोदरेज कंपनी का rasinban। अब जो एक नंबर कीटनाशक के बारे में बात करेंगे वो एक ऐसा इंसेक्टिसाइड है जो कि उसके बारे में हमने बहुत ही ज़्यादा चर्चा कर रखे हैं हमारे चैनल पर। आप लोग जाके अगर डिटेल्स में वीडियो देखना है तो आप लोग जाके देख सकते हैं, पूरी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगा डिटेल्स में। और हाँ, सभी के बारे में हमने अलग अलग डिटेल्स में वीडियो बनाकर रख दिए हैं चैनल पर। अगर आप लोगों को डिटेल्स में इंफॉर्मेशन लेना है तो आप लोग आराम से जाके देख सकते हैं, पूरी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगा। तो चलिए एक नंबर जो कीटनाशक के बारे में बात करेंगे वो होता है सिंजेंटा कंपनी का ही सिमोडिस। जी हाँ, सिमोडिस के बारे में ज़्यादा कुछ बताने का जरूरत नहीं है। इसके अंदर आइसोसाइक्लोसेरम केमिकल मिलता है जो कि एक यूनिक प्रकार की केमिकल होता है। सिर्फ इसका जो केमिकल है इनसीपीयू जो प्रोडक्ट होता है उसके अंदर दिया गया है, लेकिन वो धान के लिए है। लेकिन सिमोडिस जो है वो वेजिटेबल वाली फसल के लिए है, लेकिन मिर्च के लिए ये ए टू जेड किट के ऊपर काम करता है, इसलिए इसको तीन सौ साठ डिग्री भी बोला जाता है। तो इसका आप लोगों को डोज रखना है दो सौ चालीस एम एल पर एकड़ के हिसाब से। अगर आप लोग बीस एम एल के हिसाब से पंद्रह लीटर वाला पंप में मिला करके छिड़काव करते हैं तो भी ये कमाल का रिजल्ट मिलता है। सभी प्रकार की कीट के ऊपर काम करता है, mite, thrips, white fly, jassids, पत्ता खाने वाला कीट, पत्ता को चिबाने वाला कीट या फिर फल को खाने वाला कीट, सभी के ऊपर काम करता है। तो इसका प्राइस की बात की जाए तो मार्केट में आप लोगों को दोस्तों आठ सौ रुपये के आसपास देखने को मिल जाएगा। थोड़ा बहुत रेट अलग अलग हो सकता है मार्केट के हिसाब से। तो ये हो गया दोस्तों मिर्च के लिए पांच स्पेशल इंसेक्टिसाइड जो कि सभी प्रकार की कीट को एक ही इंसेक्टिसाइड इसमें से किसी को एक को इस्तेमाल करने पर रिजल्ट मिलता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना है, और अगर आप लोगों का मन में कुछ सवाल रहेगा तो आप लोग नीचे कमेंट कर देना। बाकी इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जल्दी कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसे न्यू न्यू वीडियो आप लोगों के लिए डालते रहते हैं।